नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। एक मेल हथेली हमारे सामने है और आप जैसा देख रहे हैं हथेली का आकार यहाँ पे चौकोर दिखाई दे रहा है, सॉरी आयताकार दिखाई दे रहा है और थोड़ा सा हल्के मात्रा में चौकोर भी दिखाई दे रहा है। जब हथेली का आकार आयताकार होता है तो ज़्यादातर मामले में ऐसे व्यक्तियों का जो करियर होता है वो बोलने से या मस्तिष्क कार्य करने से ज़्यादा काम ऐसे लोगों का चलता है और शारीरिक मेहनत करने से काम उतना ज़्यादा नहीं चलता। मानी कार्य क्षेत्र ऐसा होता है जिसमें या तो बोलने से कामयाबी मिलती है, बोलने का काम होता है, या मानसिक मेहनत ज़्यादा करने का काम होता है। लेकिन हल्की चौकोर है, इस बात का सबूत दे रही है कि शारीरिक मेहनत करने में भी कहीं कोई हिचकिचाहट नहीं है, आलस्य नहीं है आपके अंदर, उसके लिए भी तत्पर रहते हैं। और इस बात को वेरीफाई कर रही है आपकी मस्तिष्क की रेखा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं ये आपकी मस्तिष्क की रेखा है, बहुत सुंदर है, सीधी है, कोई रेखाएँ इसको काट नहीं रही है, छूट नहीं रही है, दाग धब्बे नहीं है और मलिन नहीं है, धूमिल नहीं है, स्पष्ट दिखाई दे रही है। ये आपकी हथेली के आकार के साथ साथ आपके बौद्धिक स्तर को बता रही है कि आपका जो बौद्धिक स्तर है वो उत्तम श्रेणी का है। व्यक्ति विवेकवान है और अपने विवेक से हर समय कुछ न कुछ सकारात्मक योजनाएँ बनाता रहता है, जीवन के लिए सोचता रहता है और जिस भी क्षेत्र में काम करेगा व्यक्ति उस क्षेत्र में अपनी मस्तिष्क शक्ति का प्रयोग जरूर करेगा, बुद्धिमत्ता से विवेकीपूर्ण ढंग से काम करता है। और ऐसे लोग ज़्यादातर मामले में आपको अगर 95% लोग देखने को मिलेंगे तो उनका करियर का क्षेत्र जो है बोलने से या मस्तिष्क कार्य करने से ज़्यादा चलेगा। अगर मस्तिष्क की रेखा इस प्रकार से हो और हथेली का आकार इस प्रकार से जो है बना हो। दूसरी बात, हथेली में इस प्रकार से चीज़ें हो और राजयोग बन रहा हो तो ये जो है सोने में सुहागा होता है। ये बा, बात अलग है कि ग्रहों की वजह से वर्तमान समय में थोड़ी सी जो उतना एक अनबैलेंसता जो है वो चल रही होगी, लेकिन आने वाले समय में फिर से जो है आप जीवन में करियर और धन के मामले में गति पकड़ेंगे, परिवार के मामले में गति पकड़ेंगे और जहाँ स्वास्थ्य का, धन का, संपत्ति का, ऐश्वर्य का सुख आपको भोगने को मिलेगा, वहीं कीर्ति और यश में भी वृद्धि होगी। ध्यान से समझिएगा। <coughs> सॉरी, यहाँ पे देखेंगे आप, आपकी जो ये उंगली है, मरकरी की उंगली, ये पूरी तरह से झुकाव लिए हुए है, झुक रही है, कर्व ले रही है आपकी रिंग फिंगर की तरफ, मानी सूर्य की उंगली की तरफ। ये सूर्य का ग्रह है, जो आपके भीतरी सूर्य है ना, जो आपके अंदर बैठा हुआ सूर्य है। एक सूर्य तो बाहर है ब्रह्मांड में और एक सूर्य आपके अंदर है जो आपके तापमान को नियंत्रित रखता है, वो सूर्य आपके अंदर है। पंचभूत क्रियाओं, पंचभूत में से एक भूत है वो सूर्य। और यहाँ पे ये मरकरी का माउंट है। ये जो उंगली है इस मरकरी से शासित उंगली है और ये उंगली सूर्य से शासित उंगली है। और यहाँ पे आपकी ये फिंगर, लिटिल फिंगर जिसे कहते हैं, रिंग फिंगर की तरफ झुकाव लिए हुए है। तो निश्चित तौर पे वर्तमान में जो धन कमाने की ललक है वो यहाँ पे जो है काफ़ी प्रबल दिखाई दे रही है कि धन कमाने की ललक काफ़ी प्रबल अवस्था में है, ये आपकी बता रही है उंगली। दूसरी बात आप देखेंगे कि ये इसके पहले पूर्व तक पहुँच रही है, ये आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स को बता रही है, आपकी बुद्धिमत्ता को बता रही है कि कहीं ना कहीं व्यक्ति की जो कम्युनिकेशन स्किल्स हैं वो बड़ी कमाल की हैं। और जो व्यक्ति की बुद्धिमत्ता है, जो मस्तिष्क शक्ति है, उसका पूरा प्रयोग करने में व्यक्ति निपुण है। और ये श्रेष्ठ इसलिए भी है कि ज़्यादातर मामले में अगर आप ऐसे लोगों को देखेंगे तो व्यापारी वर्ग के लोग मिलेंगे आपको, चाहे वो किसी भी क्षेत्र में हो, शिक्षा के क्षेत्र में ट्यूशन दे रहा हो, कोई डॉक्टर हो जिसकी अपनी जो है क्लिनिक खोला हुआ है, या कोई जो है इतना बड़ा डॉक्टर हो जिसका अपना अस्पताल खोला हुआ है, चाहे एक छोटी सी दुकान खोली हुई है, चाहे कोई भी व्यापारी वर्ग का व्यक्ति आपको ये दिखेगा। अगर ऐसा व्यक्ति, जरूरी नहीं व्यापारी हो, लेकिन ज़्यादातर व्यापारी होते हैं, व्यापार के गुण ऐसे लोगों के अंदर होता है। अगर ये व्यक्ति व्यापारी नहीं है तो आपको, चाहे वो प्राइवेट नौकरी कर रहा हो, चाहे वो सरकारी नौकरी कर रहा हो, आपको अच्छी पदवी वाला व्यक्ति मिलेगा ये।
कुल मिला के बात करें, ऐसा व्यक्ति उच्च वर्ग का व्यक्ति होता है, अपने जीवन में श्रेष्ठ होता है और सफल व्यक्ति होता है। क्यों होता है? जब ये उंगली इस प्रकार से लंबी होती है और सूर्य उंगली के पहले पूर्व तक पहुँच जाती है, तो ये जातक के अंदर अपने बलबूते पर कुछ करने का जो है गुण देती है और यही गुण आपके अंदर सर्वश्रेष्ठतम स्थिति में है। अब दूसरी चीज़ें देखिएगा, यहाँ पे थोड़ा सा, यहाँ पे रिंग फिंगर भी देखें आप तो पूरी तरह से झुकाव लिए हुई है, कर्व ले रही है सूर्य की उंगली, जिसे रिंग फिंगर कहते हैं, संस्कृत में अनामिका कहते हैं। ये कर्व ले रही है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। मिडिल फिंगर कहते हैं उसको जो शनि ग्रह द्वारा शासित हो, और इसको भाग्य स्थान भी कहते हैं। क्योंकि देखिए यह भाग्य स्थान इसलिए कहते हैं कि भाग्य की लकीर कहीं से भी निकलकर यहीं पे आती है, उसे ही भाग्य की रेखा कहते हैं और इसे ही भाग्य स्थान कहते हैं। इसका बड़ा महत्व होता है। वैसे आपने बड़े बुजुर्गों से सुना होगा, भाग्य ही सब कुछ है, वही आपको कर्म करवाता है, वही आपका फल देता है, ठीक है ना। मानो ना मानो, लेकिन लक भी एक तरह से बहुत कुछ करता है। तो ये भाग्य स्थान से शासित उंगली है और जब हमारी रिंग फिंगर हमारी मिडिल फिंगर की तरफ झुकती है ना, तो व्यक्ति के अंदर विस्तार पाने की इच्छा, अपने क्षेत्र में विस्तार पाने की इच्छा, फैलाव पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा प्रबल रूप ले लेती है। मानी यश पाने की इच्छा बहुत बड़ी तीव्र गति से व्यक्ति के अंदर प्रबल रूप लेती है और यही रूप आपके अंदर है, जहाँ धन कमाने की ललक है और अपने बलबूते पर कुछ करने का गुण है और कहीं ना कहीं श्रेष्ठता की अवस्था में आएँगे, सफल होंगे, उच्च वर्ग का व्यक्तित्व रहेगा। वही ये उंगली बता रही है कि आपके अंदर फैलाव की निरंतर इच्छा, यश कमाने की इच्छा, फेम पाने की इच्छा, एक ब्रांड बनने की इच्छा यहाँ पे प्रबल रूप ले रही है। अब यहाँ पे देखिएगा, ये उंगली आपकी, इस उंगली से, बृहस्पति की उंगली से, जिसको इंडेक्स फिंगर कहते हैं, बड़ी दिखाई दे रही है। ये और भी अच्छा है। ये गुण परमानेंटली व्यक्ति के अंदर रहेगा, चाहे हाथ की रेखाएँ बदले, चाहे पर्वतों का आकार बदले, चाहे जन्म कुंडली में ग्रह इधर उधर स्थानों में बैठ जाएँ, लेकिन ये गुण आपके अंदर सूर्य के कारण हमेशा मौजूद रहेगा। क्या गुण?
गुण रहेगा जोखिम लेने की क्षमता हमेशा बरकरार रहेगी और रिस्क लेने की क्षमता बरकरार रहेगी, और उसमें कहीं कोई नुकसान हो जाए तो उसको सहने की क्षमता भी आपके अंदर हमेशा बनी रहेगी। सूर्य के कारण, आपका जो भीतरी सूर्य है ना, उसके कारण ये गुण ताउम्र आपके साथ बने रहेंगे। रिस्क लेने की क्षमता, जोखिम उठाने की क्षमता और हिम्मती स्वभाव आपके अंदर हमेशा बना रहेगा। और यही चीज़ सर्वश्रेष्ठ व्यक्ति को करते हैं। यहाँ पे थोड़ा गैप दिखाई दे रहा है, ये नेगेटिव है, ये भी ताउम्र रहेगा। जब शनि किसी भी कारण रुष्ट हो, गड़बड़ हो या ढैया में हो, साढ़े साती में हो, तो एक नॉर्मल व्यक्ति से ज़्यादा इसका प्रभाव आपके जीवन पर पड़ेगा और ज़्यादा समय तक पड़ेगा। दूसरी बात, इस गैप का मतलब ये भी होता है कि व्यक्ति अपने माँ-बाप की सेवा बहुत ज़्यादा करना चाहता है, लेकिन अपने अनुरूप नहीं कर पाता है। ये इसका भी द्योतक है, दो चीज़ों का द्योतक है, दोनों मैंने बता दिया है। अब हमारी स्टडी जो है, हमने जो रिसर्च किया है और उसमें लोगों का लगातार जो है अपने अनुभव शेयर करते हैं। कल ही परसों जो है एक सज्जन है, वो प्राइवेट नौकरी कर रहे हैं, ठीक है ना, उन्होंने भी बताया कि वास्तव में मैं बहुत अच्छी पोजीशन पे हूँ इन राजयोग के कारण, अच्छी पोजीशन पे हूँ और प्राइवेट नौकरी कर रहा हूँ, लेकिन बहुत अच्छी पोजीशन में हूँ। हाँ, बिजनेस के लिए मैं बहुत ज़्यादा सोच रहा हूँ। आप बताइए किस क्षेत्र में बिजनेस होगा। उनकी हथेली देख के मैंने ये चीज़ कही थी, तो उन्होंने अपना अनुभव मुझे साझा किया। तो हमें रिसर्च करने में जो है एक आयाम, हम आगे बढ़ गए, सहायता मिल गई। तो आप ही लोगों से हमें जो है इसमें आपके अनुभव से ही सहायता मिलती है और उस चीज़ को हम कॉन्फिडेंसली कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि फीडबैक हमें अच्छा मिलता है। और ये जो हस्तरेखा विज्ञान है ना, ज़्यादातर इसको अनुभव का विज्ञान बताया गया है। ये रिसर्च है, ये शास्त्र क्या है, ये रिसर्च है। आप जितना इसमें रिसर्च करेंगे, ये समुद्र है, जितना नीचे जाओगे आपको अनेक चीज़ें मिलेंगी। पूरा पता किसी को नहीं मालूम होता है, क्योंकि इसमें इतनी ज़्यादा चीज़ें हैं कि आपके कई जन्म लेने पड़ेंगे तो भी इसकी रिसर्च पूरी नहीं हो पाती है। तो ये अनुभव का विज्ञान है। अब देखिएगा हमने क्या पाया है, किस तरह से लोगों का फीडबैक आया है, जैसे आपकी हथेली में है। देखिएगा, जब ये उंगली लंबी होती है आपकी इस उंगली से और इससे छोटी होती है, और साथ में ये उंगली लंबी होती है और इसके पहले पूर्व तक पहुंचती है, तो ये राजयोग को जन्म देती है। अगर बृहस्पति सुंदर अवस्था में हो, आपका वर्तमान समय में जो है साधारण भाव में बैठे हैं बृहस्पति जी, देवताओं के गुरु। और भाग्य स्थान जो है कहीं ना कहीं जो है नेगेटिव अवस्था में बैठे हैं और सूर्य पूरी तरह से ऊर्जा नहीं दे रहे हैं, तो राजयोग जो है पूर्ण रूप से बन नहीं पा रहा है। लेकिन जब शुरुआती दौर में बना होगा तो कहीं ना कहीं इसने अपना फल दिया होगा। आगे फिर जब ग्रह नक्षत्र अच्छी स्थिति में आएंगे तो इसका फल आपको दोबारा से मिलने बैठ जाएगा। ताउम्र बीच बीच में इसका फल बहुत सुंदर मिलेगा और आपको जो है ये बहुत बेहतरीन फल देगा, ये निश्चित है। क्या देखा हमने और ये निश्चित है, ये उंगली इस प्रकार से हो और बृहस्पति अपने अच्छे भाव में हो, ठीक है ना। ऐसा व्यक्ति 99.9% मामले में सरकारी नौकरी या इससे संबंधित क्षेत्र में कार्य करने वाला होता है। एक परसेंट इस व्यक्ति ने अगर सरकारी नौकरी की प्राप्ति नहीं की तो ये व्यक्ति व्यापार की तरफ जाता है और व्यापार में उत्कृष्टता हासिल करता है और उसी के कारण इसकी पहचान होती है, ठीक है ना। ज़्यादातर मैंने यही चीज़ देखी, ये राजयोग देखा है, श्रेष्ठ राजयोग होता है ये। अगर एक परसेंट व्यक्ति अगर प्राइवेट नौकरी में चले जाए, अच्छी पोजीशन तो होती है, लेकिन कहीं ना कहीं अगर वो व्यापार में आ जाए तो ज़्यादा जो है फलदायी ये होता है। ये योग सरकारी नौकरी या व्यापार के लिए ही बना हुआ होता है ज़्यादातर मामले में। अगर 99.9% कहें तो यही चीज़ें जो है उभर कर आती हैं और यही फीडबैक हमें आया है। तो ये अच्छी चीज़ है आपकी हथेली में, ठीक है ना। अब अंगूठा आपका अगर देखा जाए तो आप आराम से देखिएगा, आपका अंगूठा बता रहा है कि आप एक सुखद जीवन जीने की चाह रखने वाले लोगों में से एक है और उसके लिए प्रयासरत भी हैं। केवल जीने की चाह नहीं रखते लेकिन प्रयासरत भी हैं। हाँ, तार्किक हैं, हर विषय पे आप तर्क करना जानते हैं। ये आपकी इच्छा शक्तियों को बता रहा है प्रथम पूर्वा कि बहुत ज़्यादा इच्छा शक्तियाँ आपके अंदर हैं और जब व्यक्ति के अंदर इच्छा शक्तियाँ होती है ना तो काम करने का जज्बा अपने आप व्यक्ति के अंदर आता है। ये सबसे पॉजिटिव पॉइंट होता है। दूसरी बात है, ये चीज़ जब इस प्रकार से लंबी हो और मांसल हो तो व्यक्ति के अंदर तर्क करने की क्षमता बहुत अच्छी रहती है। व्यक्ति अपनी बात को लॉजिकल तरीके से रखने में माहिर होता है, जैसे आप हैं। और मांसल है तो अपनी हितों की रक्षा करना भी व्यक्ति जानता है। तो ये खूबसूरत अंगूठा आपका यहाँ पे खूबसूरत गुणों को देता हुआ दिखाई दे रहा है।
लेकिन थोड़ी सी देखिएगा, अब यहाँ पे कोशिश करिएगा वर्तमान समय में। वर्तमान समय में आपकी करियर और धन की रेखा इस तरह से निकलती हुई और यहाँ पे एकाएक हृदय रेखा में समाहित हो रही है, फिर ऊपर से निकलती हुई और यहाँ पे जा रही है, यहाँ पे बीच में जो है एक काला तिल दिखाई दे रहा है। ठीक है, जब करियर और धन की रेखा चंद्रमा से निकलती है और भाग्य स्थान पे जाती है तो बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम कराती है, तब जाके बयालीसवें से लेके पैंतालीसवें वर्ष के बीच में कहीं व्यक्ति को चैन मिलता है और पैंतालीसवें वर्ष के आसपास ये भाग्योदय कराती है। लेकिन जब ये भाग्योदय कराती है तो व्यक्ति को, अगर व्यक्ति चाहे तो अपने वाहन का सुख निश्चित रूप से प्राप्त होता है, अपने घर का सुख व्यक्ति को मिलता है और अपने व्यापार का सुख मिलता है। और ऐसा व्यक्ति प्रत्येक दिन लक्ष्मी को अपने घर में बुलाता है, माने प्रत्येक दिन पैसा अपनी मस्तिष्क शक्ति और अपनी योग्यता के अनुसार व्यक्ति को मिलता है। और ऐसा व्यक्ति निश्चित रूप से एक दिन पहले लखपति फिर करोड़पति निश्चित तौर पे बनता है। करोड़ के अमाउंट को ऐसा व्यक्ति छूता है और अपने जीवन में ऐश्वर्य का भोग करता है। लेकिन जब ये रेखा एकाएक हृदय रेखा पे मिलन करती है तो कहीं ना कहीं व्यक्ति भावनाओं में आके ऐसा फैसला ले लेता है जिसके कारण स्वयं के विकास को, स्वयं के डेवलपमेंट को कहीं ना कहीं अवरुद्ध करने का काम करता है और फिर बड़ी मुश्किल होती है उस डेवलपमेंट को पाना, उस प्रोग्रेस को पाना। तो आपको ये रेखा कह रही है कि थोड़ा सतर्क रहे करियर और धन के मामले में। करियर और धन के मामले में भावनाओं में आके कोई फैसला न ले, सोच समझकर फैसला ले, जो आपका मन गवाही दी उसके अनुरूप फैसला ले, भावनाओं में आके न ले। दूसरी बात, जब हृदय रेखा में भाग्य की रेखा, करियर और धन की रेखा समाहित हो जाती है तो कामों में कहीं ना कहीं उलझन, अड़चन और काम जो है लेट लतीफा होना, स्टेबिलिटी का ना आना, इस चीज़ का द्योतक होता है। करियर और धन की रेखा को आपको पुष्ट और सुंदर करना है और इसका रात्रि का उपाय होता है, ये जरूर दूँगा मैं। अब ये देखिएगा, जीवन काल के छप्पनवें वर्ष के बाद से करियर और धन की रेखा स्पष्ट है।
मानी उसके बाद जो भाग्योदय की स्थिति है बेहतरीन अवस्था लाने वाली है। लेकिन इसमें यहाँ पे काला तिल है। शनि पर्वत पे अगर काला तिल होता है तो धन के मामले में संघर्ष को दिखाता है। कहीं ना कहीं धन रहेगा, ऐसी बात नहीं है नहीं रहेगा, ऐश्वर्य का भोग भी करेंगे, लेकिन वो पूर्णता जब तक इसका प्रभाव पड़ता है पूर्णता आने में जो है दिक्कत होती है। और यहाँ पे शनि ग्रह इस प्रकार से हो, यहाँ पे उठा हुआ हो तो एक तो गंभीर व्यक्तित्व देता है, ये ठीक है, लेकिन सुबह उठने में कहीं ना कहीं आलस्य की प्राप्ति करवाता है। व्यक्ति जब बिस्तर से उठ जाता है तब तो ठीक है, तब वो दोबारा आलस्य नहीं आता है। दूसरी बात है बेवजह की तनाव की स्थिति ये देता है। शनि जब तक इस प्रकार से बिगड़ा हुआ होता है, रुष्ट होता है, कहीं ना कहीं क्या करता है, बेवजह की चिंताएँ देता है या कुछ ऐसी वजहें पैदा करता है जिससे निरंतर व्यक्ति तनाव की स्थिति में रहे। और ये इस प्रकार से बैठ जाता है तो कहीं ना कहीं जो है काम व्यक्ति को इस्तेमाल कराता है। कई बार व्यक्ति धोखा खाता, इस्तेमाल ज़्यादा होता है। जीवन में ऐसे में व्यक्ति कई बार दुखी सा हो जाता है या सब कुछ होते हुए भी खुशियों में कमी देने का ये कार्य करता है। और सबसे बड़ी बात है, आपके कार्यों में अड़चन देता है, पूर्णता को प्राप्त नहीं होने देता है। इसके लिए आपने अंगूठी पहनी हुई है, ये तो बहुत बढ़िया बात है, लेकिन इसको एक्टिवेट रखना है जिससे ये पावर में रहे, अपना फल दे। और जो आपके शनि के गुण हैं नेगेटिव, उनमें वृद्धि ना हो, उनका प्रभाव खत्म हो, इसके लिए मैं एक्टिवेट करने के लिए उपाय दूँगा। अगर अनुशासनात्मक ढंग से आपने कर लिया तो निश्चित रूप से सफलता आपके द्वार पे आएगी, ये निश्चित है। अब यहाँ पे देखिएगा, थोड़ा देखने की कोशिश करें। शनि इस प्रकार से है और आपका बृहस्पति इसी की तरफ भाग रहा है। जब बृहस्पति जी इसकी तरफ भागते हैं शनि की तरफ, और शनि बिगड़ा हुआ होता है, कहीं ना कहीं परिवार को लेके चिंताएँ बढ़ती हैं। कुछ ना कुछ व्यक्ति परिवार को लेके सोच रहा होता है, चिंता कर रहा होता है, या कई बार पारिवारिक समस्याएँ ऐसे में घर कर लेती हैं। और खासकर जब ये धुंधली सी रेखा प्रबल होने बैठ जाए और हृदय रेखा पे मिलने बैठ जाए, मंगल से आई हुई, और बृहस्पति नीचे की तरफ भाग रहा हो, तो दाम्पत्य जीवन का जो सुख है उसके भोग में कमी आती है। कोई ना कोई परिस्थितियाँ ऐसी उभर कर आती हैं जिसके कारण जो दाम्पत्य जीवन का पूर्ण सुख है, जो ऐश्वर्य का सुख है दाम्पत्य जीवन का, उसके भोगने में व्यक्ति को परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इस चीज़ को ये दिखाता है।
और ये साधारण भाव में है आचार्य बृहस्पति, तो इस भाव में जब ये रहते हैं तो ये भी व्यक्ति के अंदर साधारणता देते हैं, सामान्य व्यक्तित्व देते हैं। देखिएगा हंसमुख स्वभाव जरूर रहेगा और देखा जाए तो दयालु और परोपकार की भावना भी रहेगी। आर्थिक पक्ष को बहुत ज़्यादा डवाडोल नहीं करेंगे, ठीक ठाक रहेंगे, लेकिन यश की प्राप्ति के लिए मन में बहुत ज़्यादा झुकाव बनाएगा ये, माने फैलाव की प्राप्ति के लिए, विस्तार की प्राप्ति के लिए और अपने जीवन में जो है संपूर्णता की प्राप्ति के लिए, यश की प्राप्ति के लिए झुकाव बहुत ज़्यादा बन जाएगा मन में। एक स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाले लोगों में से एक आप रहेंगे, ये आपका बृहस्पति कह रहा है। हाँ, इसमें लकीरें जारी हैं। आपके अंदर अच्छी राइटिंग स्किल्स के साथ साथ लीडरशिप के गुण भी हैं और प्रोग्रेस भी करेंगे आगे, ये बता रहा है। लेकिन फिलहाल ये क्या है, साधारण अवस्था में है। तो इस अवस्था में शिक्षा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है और कानून का क्षेत्र है और राजनीति का क्षेत्र है। इस क्षेत्र में अगर आप कार्य कर रहे हो या कार्य करने की सोच रहे हो तो चीज़ें साधारण अवस्था में कुछ समय तक रहेंगी, जब तक आपका बृहस्पति साधारण अवस्था में है और करियर और धन की रेखा स्पष्ट नहीं है, तब तक पूर्णता की प्राप्ति होगी। इसमें प्रश्न चिन्ह लगाते हुए ये दिखाई दे रहे हैं, ठीक है ना। साथ में अगर आप देखेंगे आपका सूर्य का पर्वत भी जो है ऊर्जा देता हुआ नहीं दिखाई दे रहा है, और जब इनके साथ साथ सूर्य का पर्वत भी ऊर्जा नहीं देता है तो जो आपके प्रयास हैं वो पूर्ण रूप से सफल होंगे, इसमें प्रश्न चिन्ह लग जाता है। जो व्यक्ति मेहनत कर रहा होता है, जो परिश्रम कर रहा होता है, उसका पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट व्यक्ति को नहीं मिल पाता है अगर सूर्य इस प्रकार से हो। जो व्यक्ति के अंदर क्वालिटी होती है, जो व्यक्ति के अंदर योग्यता होती है, उस तरह से चीज़ें उभर कर के नहीं आती हैं, निखर कर के नहीं आती हैं। अगर ऐसा व्यक्ति व्यापार कर रहा हो तो वो विस्तार, वो फैलाव पूरी तरह से नहीं मिल पाता है जो मिलना चाहिए। वो यश, वो पहचान नहीं हो पाती है जो होनी चाहिए। अगर ऐसे में व्यक्ति नौकरी कर रहा हो तो वो ग्रोथ नहीं मिल पाती है जिसके लिए व्यक्ति ने अपने को पूरी तरह से खपा लिया हो।
वो सहजता से, सरलता से रास्ता नहीं मिल पाता है। चाहे करियर के क्षेत्र में हो, समाज के क्षेत्र में हो, चाहे परिवार के क्षेत्र में हो, चाहे धन के क्षेत्र में हो, प्रतिष्ठा के क्षेत्र में हो, किसी भी क्षेत्र में हो, सहजता से, सरलता से रास्ता तभी मिल पाता है जब आपका सूर्य जो है भव्य अवस्था में आता है। तो आपको क्या करना है, सूर्य क्रिया द्वारा सूर्य को अच्छी अवस्था में लाना है। उसके बाद क्या होगा देखिएगा, यहाँ पे आपकी ये हृदय रेखा है, एक रेखा यहाँ से जा रही है, एक रेखा यहाँ से आ रही है, स्वच्छंद रूप में त्रिकोण बना रहा है। त्रिगुणात्मक फल मिलेगा जब इसकी ऊर्जा जो है इस त्रिकोण पे पड़ेगी। क्या होगी, व्यक्ति को बुद्धिमान बनाएगा, ये निश्चित है। कला का पारखी होगा व्यक्ति और सिद्धहस्त होगा, ये भी निश्चित है। सूर्य पर्वत पर इस निशान का होना व्यक्ति के धनी होने की निशानी है। संभव है, असंभव नहीं होता है। ऐसा व्यक्ति स्वयं की काबिलियत के द्वारा करोड़पतियों की सूची में अपना स्थान बनाता है और बनाएगा, सूर्य के भव्य आने पर, करियर की रेखा के स्पष्ट होने पे। देखिएगा, ऐसा व्यक्ति कोई भी हो, अगर पैतृक रूप से निर्धन है, आर्थिक संपन्न नहीं है, तो भी अपनी प्रतिभा के बल पर, अपने पौरुषत्व और अपनी लग्न के बल पे बहुत अधिक धन और बहुत बड़ी प्रसिद्धि को हासिल करते हैं। ये यहाँ पे निश्चित है। आगे के लिए जो सूचना है आपके लिए बेहतरीन समय लेके आएगी, ये कह रहा है। लेकिन कब देखिएगा, अगर व्यक्ति उपाय करता है, योगिक ध्यानिक क्रिया करता है, सूर्य क्रिया करता है, तीन महीने तक अनुशासन में रह के, तो छह से आठ महीने के अंदर धीरे धीरे उसको हल्के परिणाम मिलने बैठ जाते हैं। और अट्ठारह महीने के बाद इसका ये प्रोसीजर होता है, व्यक्ति को कहीं ना कहीं पावर मिलने बैठ जाती है और रास्ता मिल जाता है। और कहीं ना कहीं जब रास्ता मिल जाता है तो ईश्वर की कृपा हो जाती है, सीधी सी बात है। अभी क्या है, त्रिकोण तो बन रहा है, लेकिन ये क्या है, यहाँ पे बैठा हुआ है, मनी ऊर्जा नहीं मिल रही है इसको। साथ साथ में आप देखेंगे कई रेखाएं भी जो है यहाँ पे दौड़ रही है, देख रहे हैं ना आप, कई रेखाएं भी दौड़ रही हैं। ये ऐसे योग बना रही है कि विचारों को बिखार रही है, बिखेर रही है विचारों को। कभी व्यक्ति कुछ करना चाहता है, कभी कुछ करना चाहता है। अतएव व्यापार है, चित्रकारी है, कला कौशल है, किसी भी विशेष काम में जो है फिलहाल उस रूप में उन्नति नहीं दिखाई दे रही है, उन्नति नहीं कर पा रहा है जिस रूप में करना चाहिए। ये रेखाएं इसकी द्योतक हैं और इसका दबाव हुआ इस बात का प्रमाण दे रहा है। ये आपकी हथेली की जो है यहाँ पे रेखाएं स्पष्ट रूप से दिख रही हैं।
अब चलें आगे बढ़े, आपकी अन्य चीजें क्या कह रही है। अब यहाँ पे देखेंगे आप, ये आपकी जो रेखा है इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है और कहीं ना कहीं जो है बृहस्पति को टच कर रही है, पूरी नहीं पहुँच रही है, केवल टच कर रही है शुरुआत में। तो सुबह उठते ही मन धन की तरफ जाएगा, इसका मैनेज कैसे किया जाए, धन कैसे कमाया जाए। फिजिकल बॉडी की तरफ जो है आपका ध्यान जाएगा, अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को निखार करके रखना, अपने व्यक्तित्व को जो है बढ़ाना, चमक यश की प्राप्ति हो जाए, ठीक है ना। और तीसरी बात, कामुकता की तरफ भी ध्यान जाएगा। ये रेखा इसका जो है द्योतक दिखाई दे रही है। हमने मस्तिष्क रेखा की बात कर ली, यहाँ पे देखें हृदय रेखा, आपकी जीवन रेखा इस तरह से आ रही है और एक रेखा इसमें इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है। जीवन रेखा निरंतर उन्नति का द्योतक है, लेकिन कहीं ना कहीं उतार चढ़ाव के साथ उन्नति दिखाई दे रही है। जीवन में इस प्रकार के कर्म करेंगे कि अंत में मोक्ष की प्राप्ति होगी। परिवार के प्रति आने वाले समय में समर्पण की भावना रहेगी, बहुत केयरिंग करने वाला व्यक्तित्व रहने वाला है, लेकिन अंत में दो भागों में है। ऐसे व्यक्ति की उन्नति अपने जन्म स्थान से दूर ज्यादा होती है, पूर्ण रूप से होती है। और ऐसा व्यक्ति चाह कर भी अपने जो है जन्म स्थान में जो है परमानेंटली नहीं रह पाता है। अपने शहर से दूसरे शहर में अपना घर इत्यादि बना लेता है, वहीं परमानेंट निवास हो जाता है, या विदेशों में ऐसा व्यक्ति बस जाता है। ये चीज़ें इसके साथ दिखाई दी गई है। यहाँ पे अगर देखें करियर और धन की रेखा इस तरह से जा रही है, एक रेखा यहाँ से इस पे मिल रही है, बहुत अच्छी बात है। एक रेखा इस पे मिल रही है, एक रेखा यूं जा रही है, एक रेखा यहाँ से जाती हुई धूमिल है लेकिन इस प्रकार से जा रही है। यहाँ पे जो है ध्यान से देखें तो वर्ग के साइन बन रहे हैं, ठीक है ना। और ये सभी वर्ग के साइन यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो राहु और चंद्रमा का प्रभाव इन पे पड़ रहा है। और जब चंद्रमा का प्रभाव जो है इन पे पड़ता है तो व्यक्ति की कल्पना शक्ति, सोचने की शक्ति में वृद्धि लगातार होती है। सकारात्मक दृष्टिकोण ऐसा व्यक्ति रखता है और विषम से विषम परिस्थिति आने पर भी धैर्य नहीं खोता है।
और जब राहु का इसमें प्रभाव पड़ता है और चीज़ें अच्छी होने बैठ जाती हैं तो राहु जो है व्यक्ति को बुलंदियों पे पहुंचाता है और चीज़ें आगे यही उभरती हुई दिखाई दे रही हैं। कहीं ना कहीं ढाई वर्षों के बाद से भाग्य में जो है एकदम करवट लेने की क्षमता आपकी हथेली में साफ दिखाई दे रही है, तो ये अच्छी बात है। यहाँ पे मणिबंध की रेखाएँ देखें तो ये आपकी स्वास्थ्य की रेखा है, अच्छी है। इसका मतलब है आने वाले समय में स्वास्थ्य के मामले में, आरोग्य के मामले में, तंदुरुस्ती के मामले में लकी रहेंगे। ये है आपकी संपत्ति की रेखा, ये भी अच्छी है, लेकिन ये संपत्ति की रेखा अधूरी है, जिसके कारण जो स्टेबिलिटी धन और करियर के क्षेत्र में होनी चाहिए उसमें अभी कमी दिखाई दे रही है, लेकिन ये पूर्ण होती हुई दिख रही है। कहीं ना कहीं धन के मामले में, करियर के मामले में आने वाले समय में सौभाग्यशाली रहेंगे, इस बात का ये द्योतक है। तीसरी रेखा है सुख की रेखा, ये भी उभरती हुई दिखाई दे रही है। आने वाले समय में कहीं ना कहीं आपको स्वास्थ्य का, धन का, ऐश्वर्य भोगने का सुख मिलेगा, ये रेखा कह रही है। तीसरी बात है, ये रेखाएँ हों तो इसका ये मतलब भी होता है कि पूर्व जन्म में व्यक्ति ने बहुत उच्च कर्म किए हैं, जिसके कारण इस जन्म में कहीं ना कहीं, चाहे बुढ़ापे काल में ही हो, व्यक्ति को अच्छी विद्या एक नॉलेज के रूप में और बहुत अच्छा धन, मानी इस प्रकार से धन आएगा कि व्यक्ति परेशान नहीं होगा धन के लिए, कर्जे वगैरह के लिए व्यक्ति कभी परेशान नहीं होगा। इस प्रकार से धन व्यक्ति के जीवन में आने वाला है, इस बात का संकेत ये कर रही है। और एक मेजर रेखा ढाई से साढ़े तीन वर्षों के बीच में जो है अपने अस्थायित्व में आ रही है, तो ये भी ढाई से साढ़े तीन वर्षों के बीच बीच में कहीं ना कहीं अस्थायित्व में आएँगे। अभी बहुत सारी छोटी छोटी रेखाएँ काट रही हैं। ये रेखाएँ जब काटते हैं कहीं ना कहीं मन में कोई ना कोई चिंता बनी रहती है, हल्का सा संघर्ष रहता है जब तक ये मणिबंध इस प्रकार से हो, तो ये चीजें रहेंगी, ये भी रहेंगी, ये निश्चित है। यहाँ पे देखें, ये आपका शुक्र का पर्वत है। ये व्यक्ति के जीवन में आकर्षण है, सौंदर्य है, वासना है और प्रेम के महत्व को दिखाने वाला पर्वत होता है। ये अति विकसित है। ये विपरीत सेक्स के प्रति जबरदस्त आकर्षण भी पैदा करता है अगर इस प्रकार से हो। लेकिन ऐसा व्यक्ति हर कार्य औरों के बजाय बेहद नाजुकता से बड़ी खूबसूरती के साथ करते हैं।
हालाँकि थोड़ा दयालु होंगे, उदार दिल वाले होंगे, खुले दिल से खर्च करने वाले व्यक्ति होंगे, इस बात की ओर भी ये इशारा कर रहा है। हाँ, जब आपका ये भाग भी जो है अपनी अच्छी स्थिति में आएगा तो यकीन मानिएगा ये पर्वत आपको ग्लैमर देगा। आपके पास ग्लैमर होगा, चमक होगी, नाम या और यश होगा, चकाचौंध रहेंगे, ये निश्चित है। हाँ, अभी वर्तमान में इसमें बहुत सारी रेखाएँ काट रही हैं, ये मानसिक परेशानी देती हैं। वर्तमान समय में किसी चीज को लेके बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं, चिंता भी कर रहे हैं और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी संतुष्टि की तरफ अभी जो है नहीं दिखाई दे रहा है कि संतुष्ट होंगे। कहीं ना कहीं अपूर्णता आपके अंदर दिखाई दे रही है, आपके सोचने में, आपकी दृष्टि से। ये मंगल का है, दोनों मंगल बहुत सुंदर है, मानी पराक्रम आपके अंदर बहुत अच्छा है, एनर्जेटिक स्वभाव यहाँ पे साफ दिखाई दे रहा है। इनके बारे में मैंने सभी के बारे में बता दिया है। हाँ, आपका बुद्ध भी बहुत अच्छा है, वाणी की शक्ति बहुत सुंदर है बुद्ध के कारण, व्यक्तित्व तो बहुत अच्छा है बुद्ध के कारण, सुंदरता भी अच्छी है बुद्ध के कारण, क्योंकि बुद्ध जो है पैकेजिंग का मालिक है और मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिरता दे रहा है। सामने वाले व्यक्ति को किस प्रकार से प्रभावित करना है ये चीज भी आप जानते हैं। योजना बनाकर चलना आपका विशेष गुण है और हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझने वाला व्यक्तित्व भी बुद्ध आपको देता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। चंद्रमा खूबसूरत है लेकिन यहाँ पे अनबैलेंस है। अगर जब ये अनबैलेंस रहता है और शुक्र में जो है इस प्रकार की रेखाएँ रहती हैं तो ये दोनों मिलके व्यक्ति के मन को गड़बड़ रखती हैं, मानसिक परेशानी कहीं ना कहीं व्यक्ति को देती है। कई बार ऐसे में व्यक्ति भावुक ज्यादा हो जाता है या इमोशनली थोड़ा कहीं ना कहीं परेशान हो जाता है और जिसके कारण व्यक्ति का मन थोड़ा खराब रहता है, अच्छा नहीं रहता है, मन बेचैन हो जाता है, भटकता है। और चंद्रमा और शुक्र इस प्रकार से हो तो कहीं ना कहीं सब कुछ अच्छा होते हुए भी पूर्णता नहीं दिखाई देती है। नींद आने में भी, भी कहीं ना कहीं दिक्कतों का व्यक्ति को सामना करना पड़ता है। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी पूरी हथेली का विश्लेषण करके आपको बता दिया है। आने वाले समय में ये निश्चित है कि धन के मामले में श्रेष्ठ अवस्था रहने वाली है, करियर के मामले में बहुत उच्च कोटि तक जाने वाले हैं। लेकिन उपाय दे रहा हूं, अगर उपाय करते हैं तो बहुत सुंदर फायदा आपको होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।